प्रान शब्द के लिए, अंग्रेजी में कोई शब्द नहीं है, पर हम इसे बुनियादी उर्जा कह सकते हैं, जिसे हम जीवन उर्जा कहते हैं, वही प्रान है. प्रान दस अलग-अलग रूपों में शरीर में मौजूद है, पर समझने के लिए हम बस पांच पर्थ्यान देंगे, इन पांचों को पांच वायू या पंच वायू कहते हैं, ये प्रान वायू, समान वायू, उदान वायू, अपान और व्यान हैं. इनका काम मानव तंत्र में मौजूद, विभिन्ना आयामों की देखरेख करना है, अगर इस विशय की गहराई में जाएं, तो वो अंतहीन हो जाएगा, मैं कम से कम शब्दों में इससे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ. देखरेख करना, यानि यम मतलब नियंत्रन करना, प्राणायाम मतलब, वो विधी जिससे आप इन पांचों को कंट्रोल करना चाहते हैं. क्योंकि आपका शरीर कैसे काम करता है, आपका मन कैसे काम करता है, पूरा शारीरिक धाचा कैसा है, ये मानव तंत्र कैसे काम करता है, ये प्राण उर्जा से तै होता है. ये एक उर्जा है, ये एक बुद्धिमान उर्जा है, यानि इसमें एक खास मात्रा में यादाश्ट है हर इंसान के कर्मों की यादाश्ट इस उर्जा पर छपी होती है तो हर इंसान में प्राण अलग तरीके से काम करता है हर व्यक्ति के लिए बिलकुल अलग ये बिजली की तरह नहीं है बिजली स्मार्ट नहीं होती उससे रोश्णी होती है रोश्णी का बल्ब और कैमरा चल सकता है इससे एर कंडिशनिंग चल सकती है ये लाख चीजें कर सकती है पर अपनी बुद्धी के कारण नहीं ये एक ही काम करती है हमेशा किसी विशेश उपकरण के कारण एक निश्चित चीज होती है पर मैं आपको बता रहा हूँ ये भविश्य में होगा कि आपके पास स्मार्ट बिजली हो सकती है ये बहुत दूर नहीं है अगले 50 वर्षों में आपके पास स्मार्ट उर्जा हो सकती है जो एक विशेश तरीके से व्यवहार करेगी आप उससे खास तरीके का व्यवहार करवा पाएंगे क्योंकि आप उस पर याददाश च्छाप सकेंगे तो ये एक बुद्धिमा नूर्जा है इसमें एक निश्चित मातरा में च्छाप है इस वज़े से ये हर व्यक्ति में अलग तरीके से काम करती है तो प्राणायाम का एक बहुत विशेश रूप वो होता है जिसमें हम विशेश रूप से किसी व्यक्ति के लिए कुछ डिजाइन करते हैं क्योंकि वो एक अलग इनसान है उसके लिए उस तर पर आने के लिए एक सामान्य प्राणायाम ज़रूरी है जो पांचो वायों का ध्यान रखेगा अगर इन पांचो वायों पर महारत हो तो शारीरिक बीमारी या विशेश रूप से मांसिक बीमारी हो ही नहीं सकती अगर कोई अपने प्राणों को अपने हाथों में ले लेता है तो बाहरी वातावरन जो भी हो जो भी कमपन, तरंगें, भावनाएं या दूसरे कोई भी दबाव हो कोई फर्क नहीं पड़ता उस व्यक्ति के मांसिक संतुलन की 100% गैरंटी है जो अपने प्राणों को संभाल लेता है संतुलन से मेरा मतलब है शायद डॉक्टर आप में से ज्यादातर लोगों को असंतुलित नहीं बताएंगे पर कई लोग मांसिक रूप से असंतुलित है मान लीजे आपका हाथ ऐसा है मान लीजे कि ये हाथ अभी उचलने लगे और आपके आँखों में उंगली डाल कर आपको खरोंचने और पीटने लगे अगर आपका हाथ ऐसा करे तो ये बीमारी है, है ना? कम से कम आपका हाथ बीमार है चलो मैं पूरे व्यक्ति को दोश नहीं दूँगा कम से कम आपका हाथ तो बीमार है, है ना? ज्यादा तर लोगों का मन बस यही कर रहा है हर दिन ये आपको अंदर से खरोंचता है, रुलाता है, बामला बनाता है, चिंता देता है दुख की कई किसमों में ये कई बार आपके अपनी आखे नोच लेता है कैसा नहीं है? ये बीमार है, शायद समाज इसे स्वीकार ना करे, पर ये बीमार है तो जो अपने प्राणों को अपने हाथों में ले लेता है, वो 100% भरोसा कर सकता है कि उसका मानसिक संतुलन बना रहेगा, आप उसे नहीं हिला सकते शारिरिक संतुलन भी होगा, पर शारिरिक बीमारियां कई कारणों से हो सकती है एक बात है, इन्फेक्शन और दूसरे, सुक्षम जीव जो जीना चाहते हैं हाँ, वो जीना चाहते हैं एक और चीज़ है, विभिन प्रकार के रसायन और जहर, जिने हम जाने अन जाने में निगल सकते हैं और उससे कई चीज़ें हो सकती हैं तो शारिरिक बीमारियां, मैं कहूंगा, कि 90 प्रतिशत तक गैरंटी है कि ऐसा नहीं होगा लेकिन मानसिक खुशाली की 100 प्रतिशत गैरंटी है अगर आप मानसिक रूप से बिल्कुल ठीक हैं तो 10 प्रतिशत शारिरिक समस्याएं कोई समस्या नहीं होती वो कोई समस्या ही नहीं है ज्यादतर समय शरीर में जो छोटी मोटी चीज़ें होती हैं उनसे फर्क नहीं पड़ता आपके मन में जो प्रतिक्रिया होती है वही समस्या है है ना? हाँ है ना? तो प्राणाया मतलब आप बुन्यादी ताकतों को अपने हाथों में लेना चाहते हैं जैसा कि मैंने कहा उनमें अपनी बुद्धी है उन सभी में जन्म के दौरान गर्बधारन के बाद वो नवजाच शिशु में जैसे प्रवेश करते हैं और वो मृत शरीर को जैसे छोड़ते हैं इससे साफ पता चलता है कि उनमें अपनी एक बुद्धी है जब तक आप इस बारे में बहुत सचेत नहीं होते तब तक आप इस पर ध्यान नहीं दे सकते अगर आप मुझसे पूछें तो यह अपने आप में एक दुनिया है इसके लिए एक खास तरका ध्यान देना होगा शायद ध्यान शब्द से बात स्पष्ट नहो मैं ध्यान शब्द का उपयोग कर रहा हूँ क्योंकि दूसरे शब्दों के गलत अर्थ लगाए गए है जागरुकता वगरा शब्दों के गलत अर्थ लगाए गए है तो मैं ध्यान शब्द का उपयोग कर रहा हूँ पर ध्यान शब्ट से साफ पता नहीं चलता कि क्या जरूरी है सिर्फ मानसिक सतर्गता काफी नहीं है आपको वाकई ध्यान देना होगा अगर आप खुद को ऐसा बना ले तो आप जान जाएंगे कि ये पांचों कैसे काम करते हैं झाल झाल